दिल्ली में बाइक पर गोली मारने की धमकी देकर लोट की वारदातों को अंजाम देने वाले एक शातिर गैंग का खुलासा करते हुए नाबालिक समेत तीन आरोपियों को आदर्श नगर थाना पुलिस ने पकड़ा है। बदमाशों ने गोली मारने की धमकी देकर लोट ली थी जिस पर आदर्श नगर पुलिस ने मामला दर्ज किया और वारदात की जगह के आसपास लगे CCTV कैमरों को खंगाला गया। जिसमें लोटी हुई कार भोपूरा गाजेबाद दिस्थित पैट्रोल पंप पर दिखाई द सुपरविजिन एसीपी जहांगीर पूरी और ऐसे चो आदर्श नगर कर रहे थे और इनके साथ इनकी टीम थी पूरी तो उसमें तफ्तीश के दौरान जब मोटर साइकल की थरो सर्च करी गई जब CCTV फुटेज की सर्च करी गई तो उससे कुछ CCTV फुटेज हमें लोनी बॉ जाते हुए हम प्रेजेंट केस के तीन जो मुझलिमान है उन तक पहुंचे जिन में से एक माइनर है और दो मेजर है यह तीनों ही करावल नगर के रहने वाले हैं इन में से एक प्रदीप बुसेटा जो है वो पहले एक बार साथ तक्यावन में बंद हो चुका है लोकल पु इन्वाल है वो जुविनायल है इन्होंने इंटेरोगेशन के दौरान यह बताया कि इन्होंने गाड़ी चीनने के बाद उसमें पेट्रोल वगएरा डलवाके इसको अपने घर के ही नजदी की एक पब्लिक लोकेशन पर पार्क किया हुआ था और अपने घूमने फिरने के इसका इस्तेमाल करते थे जो मोटरसाइकल इन्होंने वार्दात में यूज करी वो मोटरसाइकल भी सब्जी मंडी थाने से 2019 में चोरी की पाई गई